नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका अपने YouTube channel simple pharmacy study में। दोस्तों आज के इस video में हम लोग समझेंगे balanitis के बारे में। थोड़ा सा बता देते हैं कि ये balanitis क्या होती है। दोस्तों इसमें बेसिकली क्या होता है कि जो पुरुषों का प्राइवेट पार्ट होता है उसके आगे वाले पार्ट में इन्फ्लामेशन हो जाता है, सूजन हो जाती है, लालिमा आ जाती है, बहुत ज़्यादा खुजली इचिंग चलती है। तो इस balanitis के बारे में आज की इस video में समझेंगे, बात करेंगे ये balanitis आखिरकार है क्या, इसके क्या-क्या कारण हैं balanitis के, balanitis के क्या-क्या लक्षण होते हैं, इसके अलावा balanitis को कैसे डॉक्टर डायग्नोज करते हैं और इसका इलाज कैसे किया जाता है। तो कंप्लीट इंफॉर्मेशन के लिए इस video को कंप्लीट देखना। साथ ही भैया जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, अपना प्यार जरूर दिखाएं। सबसे पहले दोस्तों आपको बताते हैं कि ये जो balanitis है ये आखिरकार है क्या। तो जैसा कि हमने बताया, पुरुषों के प्राइवेट पार्ट के सबसे आगे वाले जो है भाग में क्या होता है, सूजन आ जाती है, इन्फ्लामेशन हो जाता है, वहां पे बहुत ज्यादा इरिटेशन होता है। और दोस्तों ये जो balanitis है ये अनसर्कमसाइज्ड मेल्स में ज्यादा देखने को मिलता है, यानी कि जिनका खतना नहीं होता है। अब ये जो आ, खतना है दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि इसमें क्या होता है, आपके प्राइवेट पार्ट में जो आगे वाली स्किन होती है उसको काट दिया जाता है, तो उसको खतना बोला जाता है। तो जिन पुरुषों में ये खतना नहीं होता है उनमें balanitis की समस्या सबसे ज्यादा देखी जाती है। फटाफट आपको बताते हैं कि इसके कारण क्या-क्या होते हैं balanitis के, उसके बाद में इसके लक्षणों को डिटेल में हम जानेंगे। तो दोस्तों ये जो balanitis है ये ईस्ट Infection से हो सकता है आपके। इसके अलावा दोस्तों बैक्टीरियल और वायरल अगर संक्रमण हो जाता है तो वहां पर भी ये आपको balanitis की समस्या हो जाती है। एक बात मैं आपको बता दूं, ये जो balanitis है ये एक आदमी से दूसरे आदमी में बिल्कुल भी नहीं फैलता है। साथ ही दोस्तों वो लोग जो वहां पर साफ सफाई नहीं रखते उनके भी हो सकता है ये। इसके अलावा मिडिल एज के और ओल्डर एज में ये ज्यादा देखने को मिलता है। जिन लोगों के डायबिटीज की समस्या रहती है उनको balanitis होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। इसके अलावा जिनका वजन ज्यादा है उनमें भी ये balanitis की समस्या हो सकती है। इसके अलावा आप अपने पार्टनर के साथ थे उसके बाद में जो है ये आपके balanitis की समस्या हो सकती है। अब आपको फटाफट बताते हैं कि balanitis के आखिरकार लक्षण क्या-क्या होते हैं। तो सबसे जो पहला लक्षण है वो पुरुषों के पुरुषों का जो प्राइवेट पार्ट होता है वहां पर क्या होगा, उसके आगे वाले पार्ट में दर्द होना, इरिटेशन होना, ये समस्या होगी। वहां पे लालिमा आ जाएगी, लाल लाल पैचेस आपको दिखाई दे सकते हैं। और जो फोर स्किन है उसके अंदर बहुत ज़्यादा खुजलाहट चलना, इसके अलावा सूजन आ जाना, वाइट डिस्चार्ज होना जिसको इस, स्मेग्मा बोलते हैं, फॉर स्किन जो होती है उसके अंदर से।
बदबू आना, और जब आप पेशाब करने जाएंगे तो वहां पर जो है पेशाब करते समय दर्द होना। तो दोस्तों ये हैं balanitis ke lakshan। अब आपको बताते हैं कि balanitis का डॉक्टर आखिरकार कैसे पता लगाते हैं, इसका डायग्नोज कैसे करते हैं। तो बात करें तो सबसे पहले जब आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो वहां की स्किन को, उस पार्ट को डॉक्टर जो है डिटरमाइन करते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपके लक्षण डॉक्टर आपसे पूछ सकते हैं, वहां से स्वैब करके यूरेथ्रल ओपनिंग की जगह से स्वैब करके जो है लैब में भी डॉक्टर इसको फर्दर स्टडी के लिए भेज सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों डॉक्टर आपसे कुछ टेस्ट के लिए भी बोल सकते हैं, जिसमें से यूरिन टेस्ट और ब्लड टेस्ट। ब्लड टेस्ट में वो डायबिटिक चेक करेंगे कि आपका तो नहीं बढ़ा हुआ है। दोस्तों अब आपको फटाफट बताते हैं कि डॉक्टर इसका इलाज कैसे करते हैं balanitis का। तो दोस्तों अगर balanitis की समस्या Infection जो है ईस्ट Infection की वजह से हुआ है तो वहां पर जो है ये जो एंटी फंगल क्रीम्स हैं ये काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होती हैं, जैसे कि क्लोट्रिमाजोल क्रीम हो गया, ये आपका Infection ठीक कर देगी। इसको बेसिकली आपके आगे वाले पार्ट पर जो है लगाना रहता है और आपकी जो फोर स्किन है उसके अंदर। अगला जो है वह है दोस्तों एंटीबायोटिक मेडिसिन भी आपको डॉक्टर दे सकते हैं। अगर मान लीजिए सेक्सुअली ट्रांसमिटेड Infection हुआ है आपके, उसके कारण balanitis हुई है, तो वहां पर जो है एंटीबायोटिक दवाइयां डॉक्टर दे सकते हैं। और ये जो एंटीबायोटिक दवाइयां हैं ये दोस्तों डिपेंड करती हैं कि आपको किस टाइप का Infection हुआ है। इसके अलावा डॉक्टर आपसे साफ सफाई के लिए बोल सकते हैं कि भाई वहां का जो एरिया है उसको आप जो है साफ सुथरा रखें और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात कि सुखा कर रखें। कुछ लोग सुखा कर नहीं रखते, जिससे भी उन्हें Infection होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा अगर आपके डायबिटीज़ की समस्या है तो डॉक्टर सबसे पहले आपका डायबिटीज़ जो बढ़ा हुआ है उसको कंट्रोल करेंगे, जिससे आपकी जो balanitis की समस्या है वो ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों यही था आज का video balanitis के बारे में। उम्मीद है video आपको अच्छा लगा होगा। मिलेंगे आपसे अगले video में। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी ही नॉलेजेबल video देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर, बाय।